Hello guys, welcome to study with you channel. यहाँ पर हम all India bar examination 16 को लेकर अपडेट लाया हूँ और साथ में जो भी कैंडिडेट्स AIBE 16 का एग्जाम क्लियर कर लिए हैं उन सभी को सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस कैसे मिलेगा, कितना टाइम लग जाएगा और साथ में अगर COP लेना है तो किसी भी तरह का अगर फॉर्म अप्लाई करना है तो कौन सा फॉर्म अप्लाई करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, वो हर एक चीज़ के बारे में यहाँ पर हम स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस यानी एडवोकेट लाइसेंस आप सभी को कैसे मिलने वाला है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक STUDY WITH ME को SUBSCRIBE नहीं किया तो जरूर कर ले और साथ में आप सभी से रिक्वेस्ट है कि SUBSCRIBE करने में किसी भी तरह का फी या फिर पैसा नहीं लगता है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि SUBSCRIBE जरूर करें और साथ में इस वीडियो को SHARE करें अपने फ्रेंड्स के साथ जो भी all India bar examination clear कर चुके हैं। तो चलिए देखते हैं सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस के बारे में जानेंगे कैसे मिलेगा आप सभी को यहाँ पर। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जो भी कैंडिडेट्स ने AIBE 16 का एग्जाम क्लियर कर लिया इस बार या फिर इन फ्यूचर कोई भी एग्जाम क्लियर करने वाले हैं AIBE का all India bar examination clear कर लेते हैं तो उन्हें सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस कैसे मिलेगा वो हम जान लेंगे। तो यहाँ पर सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस जो है bar Council of india की तरफ से आपके स्टेट बार काउंसिल में भेजा जाता है। तो जो भी आप स्टेट बार काउंसिल में इनरोलमेंट करवाए हैं, अगर आप झारखंड में हैं तो झारखंड का अगर स्टेट बार काउंसिल में इनरोलमेंट करवाए हैं या फिर किसी दूसरे भी स्टेट में आपने इनरोलमेंट करवाया है, यूपी, मध्य प्रदेश, दिल्ली, बिहार, कहीं भी, तो यहाँ पर आपको क्या करना होता है, स्टार्टिंग में जो आपके bci है, bar Council of india है, आपके AIBE clear होने के बाद bar council of India certificate of practice जो है आपके स्टेट बार काउंसिल में भेजती है। और यहाँ पर आपको क्या करना होता है कि आपके स्टेट बार काउंसिल में जाना है और वहाँ पर इंक्वायरी करके कलेक्ट कर लेना है आपको सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस। ये तो सिंपल प्रोसेस है। अब इसमें क्या-क्या करना पड़ता है वो हम जान लेते हैं। तो हर एक एडवोकेट को जो भी AIBE clear कर चुके हैं उन्हें यहाँ पर परमानेंट इनरोलमेंट सर्टिफिकेट यहाँ पर अप्लाई करना पड़ता है अपने स्टेट बार काउंसिल में। और परमानेंट इनरोलमेंट सर्टिफिकेट अप्लाई करने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप सभी के चार डॉक्यूमेंट लगेंगे। पहला जो डॉक्यूमेंट होगा वो AIBE clear के जो आप, आप, आपने जो क्लियर किया है उसका डॉक्यूमेंट लगेगा विथ रोल नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ में होना चाहिए। और सेकेंड जो डॉक्यूमेंट है वो two colour passport size photograph लगेंगे एप्लीकेंट का, जो एडवोकेट ड्रेस में होना चाहिए। एडवोकेट ड्रेस में आपका प्रॉपर होना चाहिए टू कलर का passport size photograph. And third जो डॉक्यूमेंट है वो आपको लगेंगे डिमांड ड्राफ्ट, यानी डीडी आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ का फी यहाँ पे करना होगा जो झारखंड स्टेट बार काउंसिल का है, और ये आपका सबमिट होगा इसके ऑफिस में ही। तो ये ध्यान रखें कि अगर आप दूसरे स्टेट बार काउंसिल से हैं, अगर आप यूपी से हैं, दिल्ली से या मध्य प्रदेश से या फिर किसी भी दूसरे स्टेट बार काउंसिल से हैं, वहाँ पर आपका एप्लीकेशन फ़ी वेरी कर सकता है, कम या बेसी हो सकता है और साथ में या फिर कोई और प्रोसेस भी हो सकता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। थर्ड हो गया। एंड फोर्थ डॉक्यूमेंट की बात करें तो यहाँ पर कैंडिडेट्स को यहाँ पर प्रोविजनल इनरोलमेंट सर्टिफिकेट जो है, जो आपको इनरोलमेंट करने टाइम दिया जाता है प्रोविजनल इनरोलमेंट सर्टिफिकेट, वो आपको यहाँ पर ओरिजिनल कॉपी उसका सबमिट कर देना है। तो ये चार तरीके से, चार तरीके तरह का जो एप्लीकेशन है, that is document है, वो सबमिट करना पड़ता है। और इसके साथ साथ आपको परमानेंट इनरोलमेंट सर्टिफिकेट का जो फॉर्म है वो भी अप्लाई करना होता है। वो फॉर्म कैसा है और कैसे अप्लाई करें वो भी आपको मैं इस वीडियो में बताऊँगा। तो चलिए देख लेते हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हैं परमानेंट इनरोलमेंट सर्टिफिकेट सिर्फ वो स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं जो एडवोकेट क्लियर कर चुके हैं ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन। और यहाँ पर अप्लाई कैसे करना है वो हम देख लेंगे। एग्जांपल के तौर पे ये झारखंड स्टेट बार काउंसिल का परमानेंट इनरोलमेंट सर्टिफिकेट है और इस तरीके से आपके स्टेट बार काउंसिल में बस यहाँ नाम चेंज हो जाएगा, बाकी सारे चीज़ सेम रहेंगे। तो यहाँ पर to the secretary Jharkhand state bar council होगा स्टार्टिंग में। सब्जेक्ट में लिखना है for issuance of C O P and permanent enrolment certificate. Next line होगा सर आई, यहाँ आपका नाम हो जाएगा, सन ऑफ, डॉटर ऑफ या फिर वाइफ ऑफ। तो ये तीनों में से जो भी आप होंगे वो आपका, अ, लिख लेना है यहाँ पर। फिर enrol as an advocate Jharkhand state bar council, यहाँ पर झारखंड स्टेट बार काउंसिल के पास आपको अपना स्टेट बार काउंसिल का नाम लिखना है with enrolment number, enrolment number आपको यहाँ लिखना है। Appeared for all India bar examination, आपने जो examination all India bar examination का कितना कौन सा एग्जाम में अपीयर हुआ था, विथ रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ देना है and roll number. I have been declare as pass. I request you to kindly issue the certificate of practice sent by the BCI. I, I also request you to issue permanent enrollment certificate. That means यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट करना कि COP जो bci के थ्रू सेंड किया जाएगा वो प्रोवाइड करवाने के लिए और साथ में परमानेंट इनरोलमेंट सर्टिफिकेट देने के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे होगा I attach herewith a demand draft of price 500 made payable at Jharkhand state bar council. BD number आपको यहाँ लिख लेना है और किस डेट में आपने पेमेंट किया था वो यहाँ पर।
रिगार्ड्स होगा योर फेथफुली, कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको दे देना है यहाँ पर। कॉन्टैक्ट डिटेल्स के साथ में मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भी लिखना है। और इनक्लोज्ड में डेट मीन्स डॉक्यूमेंट्स में आपको डिमांड ड्राफ्ट का जो डीडी आपने पेमेंट किया होगा फाइव हंड्रेड रुपीज़ का, उसका डॉक्यूमेंट अटैच कर देना है। डेट और बीडी नंबर के साथ में इनरोलमेंट सर्टिफिकेट जो प्रोविजनल इनरोलमेंट सर्टिफिकेट है वो आपको सबमिट करना है डॉक्यूमेंट में। और two passport size colour photograph जो एडवोकेट ड्रेस में आपका होना चाहिए। एंड नेक्स्ट जो AIBE आपने क्लियर किया है उसका सर्टिफिकेट, रोल नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ में आपको यहाँ डॉक्यूमेंट अटैच करके ये फॉर्म अप्लाई करना है अपने स्टेट बार काउंसिल में। और ये ध्यान रहिए जो प्रोसेस है सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस का लाइसेंस लेने के लिए है और साथ में परमानेंट इनरोलमेंट सर्टिफिकेट लेने के प्रोसेस के लिए है। इसी तरीके से हर एक स्टेट में आपको अप्लाई करना है जो भी आप स्टेट में जो इनरोलमेंट करवाए होंगे। और कई स्टेट्स में अपना अलग अलग रूल भी है तो उस चीज़ को आप देख लीजिएगा। एंड साथ में अगर आपको अभी भी ये जो प्रोसेस मैंने बताया सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस का जो एडवोकेट लाइसेंस है उसका लेने का था, और इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। I hope इस वीडियो के थ्रू आपका जो भी डाउट होगा वो क्लियर हो चुका है। एंड इसके बावजूद भी अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। एंड अगर आपने अभी तक STUDY WITH ME को SUBSCRIBE नहीं किया तो जरूर कर लें, साथ में इस वीडियो को शेयर करें। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। और इसी तरीके से जो नेक्स्ट AIBE का एग्जाम होने वाला है इन फ्यूचर या फिर कोई भी जो अपडेट आएगा bar Council of india की तरफ से तो आपको हमारे चैनल के ऊपर देखने को मिलेगा। तो उस अपडेट को जानने के लिए भी SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑन कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thankyou so much for watching this video.